रूस को रुकने के लिए यूक्रेन को लड़ाकू जट चाहिए और जेलिंस्की की ये डिमांड पूरी करने वाले अब पुतीन के टागेट पर आ चुके हैं इसी में नए नाम फ्रांस का है फ्रांस को पुतीन की तरफ से खतरनाक वार्निंग मिली अब पूरे योरोप को साथ जून को हुई इस मीटिंग ने साबित कर दिया कि यूक्रेन रूस को आस्मानी टक कर देता रहेगा जैलन्स की मैक्रो ऐसे मिले जैसे रूस से लड़ाई लड़ने के लिए अब फ्रांस पूरी तरह तयार है इस मुलाकात में जैलन्स की की नजर हत्यारों पर रही और मैक्रों की नजर पुतिन की फॉज पर इस मीटिंग ने साबित कर दिया कि यूक्रेन को अब F-16 के साथ साथ फ्रांस का फाइटर मिराज टू-ट्रिपल-जेरो भी मिलेगा इसकी गैरंटी फ्रांस के राश्रबती इमैन्वाल मैक्रों ने दी है मिराज 2000 यानि वो लड़ाको विमान जो राफैल से पहले फ्रांस का टॉप फाइटर जेट माना गया अब यही फाइटर यूक्रेन के पास आएगा और रूस के सुखोई विमानों से टकर लेगा इस सुखत यूक्रेन को जो फाइटर जेट मिलना पक्का हो चुका है पहला है F-16 और दूसरा है मिराज 2000 दोनों इन नातों के जबरदस्ट फाइटर हैं और इसमें कोई शक नहीं कि रूस को टकर देने की गैरंटी माने जा रहे है निराज 2000 बैतरीन फाइटर है और मल्टी रोल होने के नाते ये ना सिर्फ रूस के फाइटर जट्स का सामना कर सकता है बलकि रूस के जमीनी टार्गेट पर हमला भी कर सकता है जेलेंज की इन विमानों को स्पेशल मिशन एर्ट्राफ्ट के दोर पर इस्तेमाल करना चाहेंगे फ्रांस जानता है कि वो योकरेन की मदद करके रूस को नाराज कर रहा है लेकिन माक्रों ने ये खत्रा उठा लिया है जा क् लेतों भाइब जाइब खकुन्सता है अंस्तुर्रापस के लेकिनावणने को Earth का Kasus हम है लूब in 175 00-12%basedmes yanेud है जे हींज को जाइते हैं हम माच्ना unलीदाने बास्छutar전ना से का ये उक्रेन को मिल रहे फाइटर जट वाले तोफ़ों को देखकर पोतिन बहुत गुस्सा है और वो बार बार बता रहे हैं कि नाटोर रेड लाइन को क्रॉस ना करे फिलहाल्ड वुस की नई वानिंग फ्रांस के लिए आये और ये साफ-साफ मेराज 2000 जट को लेकरे मिराज वह बड़ति गड़न को मेलने जा है वही वर जाला मिराज बार बंट को से भी है वहालन वाला मिराज ठेल जट मीरहा जबी बीज़ज आफ लगया वाला फैटर जाट कर जाया है को वह वर जनवाला मिराज भारत के पास भी है मिराज फाइटर कौन से हत्यार फायर करेगा इस बारे में जैलेंसकी को बताया क्या है इसमें ये हैमर बम भी है जो स्पेशल किट की वज़े से 70 किलोमेटर दूर जाकर दुश्पन पर फटता है जैलेंसकी बार बार पूछते रहे हैं कि पोतिन के हवाई हमलों से योकरेन को कौन बचाएगा पोतिन के मेसाइल अटक का जवाब कौन देगा पोतिन की फॉज को उनके घर में घुसकर कौन मारेगा इसलिए जैलेंसकी को ये भी चाहिए योरो फाइटर जैलेंसकी ने इसकी भी डिमांड की है मिराज 2000 और ये वाला जहाज तो जैलेंसकी को जरूर चाहिए F60 ये बात साफ है कि योकरेन को बचाने से जादा जैलेंसकी रूस पर हमले के लिए बेकरार है और अब इसमें फ्रांस भी उनकी मदद को आके आके है अब बात साफ है उनकी में जादान की लिए प्रांस को जाता है जैलेंस्की डॉनबास में रूस के ठिकानों तक ही नहीं बलकि मॉस्कों में पोतिन के हेड़क्वाटर यानि क्रेमलिन तक हमला करेंगे। ये ताकत हासिल करने के लिए जैलेंस्की ने बहुत पापड़ बेले हैं। फाइटर जेट को लेकर पांच पाइदे बताएं हैं। इसमें योक्रेन की जरूरत से लेकर अमेरिका को लालच और ऐसे वादे भी हैं। जिन पर यथीन करना वाइडन के लिए दो धारी चाको पकड़ने जैसा है। हो रहा है। लेकिन मिराज और F-16 मिलने से बाकी 25% की भरपाई भी हो जाएगा। क्योंकि तब ये जहाज नैटो से मिले एर डिफेंस के साथ मिलकर एक नेटवर्क बना कर काम करेगा। F-16 चुनने की दूसरी बज़र डॉक्ट फाइट में ये जहाज रूस के विमानों पर भारी पड़ सकता है। जबकि सच ये है कि रूस के सुखोई 35 जैसे फाइटर जेट दुनिया के बैतरीन डॉक्ट फाइटर माने जाते हैं। यानि ये ऐसी कलाबाजियां खाते हैं कि इसके मुकाबले में दुश्वन का कोई फाइटर ज्यादा वक्त तक नहीं टिप पाता। लेकिन जैलन्सकी का कहना है कि F-16 मिलेंगे तो रूस के लड़ाको विमानों को गिराना आसान हो जाएगा। हलाकि अब तक नैटो कोई ये समझ में नहीं आ रहा है कि रूस से कैसे निप्टा जाए। जैलन्सकी भी परिशान है कि अगला हमला रूस कैसे करेगा और वो उसे कैसे रोक पाएंगे अगर वो अमेरिका और उसके नैटो वाले साथियों से हत्यार नहीं मागनेगे तो योकरेन का पूरी तरह से ढह जाना बस कुछ दिनों की बात रह जाएगा। उनके सामने रूस के फाइटर जेट हैं जो आए दिन योकरेन पर बम बरसा रहे हैं। जैलन्सकी इसी खत्रे को खत्म करना चाहते हैं। इसमें चाहे पुतिन के फाइटर जेट हों या फिर पुतिन के अटैक हेलिकॉप्टर। रूस की एर पावर 2400 घंटे योकरेन पर खत्रे की तरह मंड़ा रही है। यही ताकत हैं जिसे दिखा कर पुतिन बार बार कह रहे हैं कि योकरेन को हथियार डालने पड़ेंगे क्योंकि इस से कम में वो मानने वाले नहीं हैं। दिली से जमू कश्मीर तक हल चल बढ़ गई है। हाई प्रोफाइल बैटकों के बाद सुरक्षा बल अब आक्शन मोर में हैं। चीफ आफ डिफेंस स्टाफ जरनल अनल चोहान भी जमू पहुंच गए हैं। अब घाटी में सुरक्षा बलों को एक जबर्दस कामियाभी हाथ लगी है। इसी बात से अब पाकिस्तान की सेना बहुत ज़्यादा घबराई हुई है। आतंक के मुकम्मल इलाज के लिए जम्मू पहुंचे सीडियस। ग्रेव मंत्राले ने रियासी हमले की जाच एनाईये को सौपी। हंदवाडा से सुरक्षा बलों ने आतंकी को किया गिरफतार। मोदी सरकार कश्मीर के साथ जम्मू में भी जीरो टेरर प्लान का मूड बना चुकी है। ग्रेव मंत्राले एक्षन में आ चुका है। सेना अलार्ट मोड पर है। सीडियस अनिल चोहान ने जम्मू का दौरा किया है। सीडियस अनिल चोहान का ये दौरा ऐसे वक्त में रहा। जब ग्रेव मंत्रे अमिट शाह ने रविवार को अमरनात यात्रा के लिए सुरक्षा इस्थिती और कयारियों पर हाई लेवल मीटिंग की थी। और उसके अगले ही दिन सीडियस अनिल चोहान जम्मू पहुंच गया। घाटी में सुरक्षा बलो ने चप्पे चप्पे पर नजर और पैनी कर दी है। हर तरफ तलाशी अभियान चल रहा है। ऐसे ही एक इनपुट पर सुरक्षा बलो ने हंदवाडा में हिजबल मुजाहिद दीन के आतंकी को गिरफतार किया। जाकिर हमिद मीर नाम के इस आतंकी को पाकिस्तान में बैठे उसके आखाउं से सौफ्ट टार्गेट करने का हुप दिया गया था। और उसी के आदेश पर आतंकी वारदात को अंजाम देने की फिराक में था। काल हमें खबर मिली है कि एक टेर्रिस्ट है जिसके पास वैपन्स है और वो किसी तार्ग में बैटा हुआ है कि वो कोई टेरर इंसिडेंट कर लेगा। इस सिल्सले में इंफर्ण मिली के बाद हमने आमी के साथ 30RR के साथ पुलीस ने और बागी एसेप्स के साथ ऑप्रेशन लाँच कर लिया। आपरेशन में हमने जब बंदे को इडेंटिफाई हो गिया कि बंदा कोन है उससे वैपन्स भी सीज़ गिया है वैपन्स उसके एक चाइनीज पिस्टल है एक गरनेट और एमटी यही तो मैगजी पिस्टल के है तो इसमें हमने F.I.R. 124 हैंवारा पुलीस टेशन में लगा लग 40 किलोमीटर दूर रियासी में श्रद्धालों के बस पर आतंकियों ने गोलियां बसाई इस हमले में 9 यात्रियों की मौत और 41 लोग खायल हो गए इस हमले के लगभग 48 गंटे बाद 10 जून की शाम को जिला कठुआ में पोलियों की आवाज गूजी जो 11 जून की दो प साफ है तीसरी बार भी नरेंद्र मोदी के सत्ता में आते ही आतंकियों के आका बौकला चुके हैं इसलिए आतंकी वादात को अंजाम दे रहे हैं लेकिन अब आतंकियों की एक नहीं चलने वाले क्योंकि मोदी सरकार सत्ता समाल चुकी है और इस सरकार को एक्षन लेने आता आतंकी कितने बौखला चुके हैं इसका ताजा उदारण है आईए साइए समर्थित पत्रिकाव वाइस ओफ खुरासान का एक ताजा आर्टिकल जिससे साफ होता है वाइस ओफ खुरासान के आर्टिकल में छपा है वाइस ओफ खुरासान मेगजीन के जरिये पी एम मोदी के खिलाफ जहर उगला गया है उनको बताया गया है कि इसलाम के खिलाफ भारत में वह एक हिंदुवादी राश्टिस थापना करने की कोशिश कर रहे है जिसका पूरा असर है मुस्लिमों के हितकार नुकसान होना यही नहीं घजनवी और कासिम जैसे लोगों की तारीफ की गई है इस मैगजीन में कुल मिलाकर बीजेपी और पीएम मोदी को निशाने पद लिया गया है इस जहरीली मैगजीन में रिपोर्ट्स के मुदाबिक पत्रिकाव वाईस ओखुरासान ने अपने कवर पेच पर दी गई हेडलाइन में लिखा ये बहुदेव वादी भारती अराजा महमूद घजनवी का फिर से सामना करने के लिए तयार हो जाओ भारत के मुश्रीकों को कारों से मारो, शाकों से उनके पेट चीरो, इनके मंदिरों, घरों, कारों, संपत्तियों और पस्लों में आख लगाओ, भीड भाड़वाली जगों को निशाना बनाओ मुस्लिमों को भड़काने के लिए इस लेख में कहा गया है कि घैर मुस्लिम उनकी जमीनों पर कपजा और महिलाओं का अपमान करते हुए शरिया कानूनों का मजा कुड़ा रहे हैं आज के अधित्तर मुस्लिमों को इस दुनिया से मुहंबत हो गई है इसलिए वो जिहाद की रा में मरने की हिम्मत नहीं जुड़ा पाते जनवरी 2024 में हुए राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ तमाम फिल्मी, राजनैतिक, खेल और व्यापार जगत के हस्तियों के शामिल होने पर भी आईस आईस समर्थित इस पत्रिका में नाराजगी जताई गई है लेक में राम मंदिर बाबरी केस में आए फैसले को भी गलत तहराने की कोशिश की गई है यहीने वैसी के खिलाव चुनाव लड़ चुकी बीजेपी महीला प्रत्याशी के खिलाव भी इस पत्रिका ने जहर उगला है ताकि लोग और ज्यादा से ज्यादा उसके खिलाफ भड़क जाएं इस तरह के लिए भारत के आंतरिक सुरक्षा के लिए गंभीर खत्रा है